हरियाणा में आरक्षण की मांग को लेकर जाट आंदोलन अभी भी हो सकता है। इसको लेकर जाट समुदाय सक्रिय है। ऐसे में हरियाणा सरकार ने केंद्र सरकार से सुरक्षा व्यवस्था के लेकर मदद मांगी है। हरियाणा सरकार ने केंद्रीय गृह मंत्रालय से अर्धसैनिक बल की छप्पन कंपनी मांगी है। हालाँकि राज्य में अर्धसैनिक बलों की सैंतीस कंपनियाँ पहले से मौजूद हैं। उधर पानीपत में हुई बैठक का अधिकारियों ने राज्य की कैबिनेट ने ब्यौरा दिया। कैबिनेट ने जाटों की तमाम मांगों को संजीदगी से सुना। इस बीच हरियाणा में आंदोलनकारी जाटों से बातचीत करने के लिए सरकार द्वारा गठित पाँच सदस्यीय समिति ने मंगलवार को रिपोर्ट हरियाणा सरकार को सौंप दी है। मुख्यमंत्री खट्टर ने बताया कि समिति की सिफारिशों का अध्ययन करने के बाद ही उचित निर्णय किया जाएगा। आपको बता दें कि हरियाणा के नौ जिलों में पिछले कई दिन से सरकारी नौकरियों में जाटों को आरक्षण दिए जाने की मांग की जा रही है। पिछले साल जाटों के आंदोलनों आंदोलन ने उग्र रूप ले लिया था। कई जिलों में हिंसा का जो तांडव हुआ, उससे शांतिप्रिय हरियाणा की छवि देश विदेश में धूमिल हुई थी। हिंसा पर उतरे आंदोलनकारियों ने आगजनी की घटनाओं को अंजाम दिया था। इसमें राज्य के कैबिनेट मंत्री कैप्टन अभिमन्यु के रोहतक स्थित आवास को भी आग के हवाले कर दिया गया था। उस आंदोलन के दौरान करीब इकतीस लोगों की जान गई थी। महिलाओं के साथ रेप के भी आरोप लगे थे। हिंसक आंदोलन की जांच पड़ताल के लिए सरकार ने प्रकाश सिंह आयोग का गठन किया था, जिसने अपनी रिपोर्ट में कई अफसरों को सीधे तौर पर दोषी ठहराया था। रिपोर्ट के पहले हिस्से को सरकार ने सार्वजनिक किया और कुछ अफसरों पर कार्रवाई भी की थी।